गेंडा जमीर पर पाय जाने वाला जानवरों में हाथी के बाद दूसरा सबसे बड़ा अस्थन पाय जानवर है गेंडे की 5 परजातिया पाय जाती है जिसमें से 2 अफ्रिका में और 3 दक्षिन एस्या के देशों में मिलती है दोस्तो आज गेंडे के बारे में पांच मज़ेदार और रोचल तत्य बताने वाला हूँ नमबर वाद गेंडा हाथी के बाद दूसरा सबसे बड़ा अस्थन पाय जानवर है दोस्तो इसके उचाए 6 फूर तक हो सकती है और लंबाए 11 फूर तक वर सकती है वजन की बात करें तो गेंडो का और स्थन 2000 से 2700 किलो तक के हो सकते हैं भारत में गेंडो का वजन 3800 किलो भी रिकॉर्ड किया जा चुका है नमबर टू आपको बता दे कि अफ्रिका में पाय जाने वाले सफेद गेंडे पूरी तरह से सफेद नहीं होते हैं बलकि इनकी तवचा करंग कुझ भूरा सा होता है काले गेंडो के मुकाबले इनका मुझ ज़्यादा चोड़ा होता है नमबर टू गेंडे की तूथन के उपर जो सिंग होता है असल में वो सिंग नहीं होता है या हजारों मोटे मजबूत बालों का गुच्छा होता है या उसी पदार्थ केट्रिन से बना होता है जिसमें हमारे नाखुन बने होते हैं नमबर फुर आपको उता देखे गेंडे की पांचों परजातियों में से भारती और जावन गेंडे का एक सिंग होता है दोर सकते हैं और गेंडों की आखों की रोस्नी कुछ खास नहीं अच्छी होती है लेकिन इनके पास गजब सुने और सुनने की छमता होती है तो ऐसे फ़र पर जाने के लिए हमारे चैन को लाइक करें सब्सक्राइब करें